नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सिखने वाले हैं कि किस प्रकार से परिमेकरण करते हैं दोस्तों उससे पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि परिमेकरण करते क्यों हैं यदि आप कोई सवाल हल करते हैं और उस सवाल के एंसर के बटे में अगर अंडरूर आ सवालों में मैं कुछ न कुछ नया बताने वाल हूं सो फ्रेंड्स चली सिखते हैं यदि आपके पास कुछ इस प्रकार का सवाल रहेगा यानि कि 20 बट्टे अंडर उड़ 3 कहने का मतलब है कि अगर आपके हर में अंडर उड़ वाल संख्या केवल एक रहेगा तो कैसे करेंग जो संख्या बट्टे में रहेगा उसी संख्या से उपर नीचे गुड़ा कर देंगे यानि कि उपर करेंगे अंडर उड़ 3 से नीचे भी करेंगे अंडर उड़ 3 से गुड़ा अब क्या होगा जब गुड़ा होगा 20 का अंडर उड़ 3 में तो हो जाएगा 20 अंडर उड़ 3 बट्टा हो जाएगा जब अंडरूड 3 गुड़ा करेगा अंडरू 3 में तो सिर्फ 3 होता है क्योंकि आपको पता होगा कि जब कोई अंडरूड का गुड़ा दो बार होता है और सेम संख्या होता है तो उसका एकठो संख्या बाहर निकलता है क्योंकि अंडरूड का मतलब होत अंडरूड में तो उसका एक संख्या बाहर निकल जाता है उसी प्रकार से यह हम लोग काओगे एंसर दोस्तों यदि इस तीन से अगर 20 कटता तो काट लेते लेकिन नहीं कट रहे तो नहीं काटेंगे यह हम लोग काओ जाएगा एंसर सेम इसी प्रकार से दूसरा सवाल है पा कि अंडरूड में 4 माइनस अंडरूड में 3 है तो क्या करेंगे कि अंडरूड में 4 पलास अंडरूड में 3 से उपर नीचे गुडा कराएंगे ध्यान दीजेगा पहले क्या था पहले हम लोग के पास यहाँ पे माइनस था तो हम लोग करा रहें पलास से अगर यहाँ पे होत तो कराएंगे पलस वाले से अगर रहेगा पलस तो कराएंगे माइनस वाले से कुछ इस प्रकार से करा लेंगे अब दोस्तों 5 गुड़ा करेगा इन दोनों में तो क्या हो जाएगा 5 कुष्टक में अंडरूड में 4 पलस अंडरूड में 3 यानि कि ये वाला 5 अभी गुड़ा में है बादर हम लोग करा लेंगे इस प्रकार से अब क्या होगा नीचे गुड़ा करेगा नीचे यानि कि आपको दिखाई दे रहोगा कि अंडरीड में 4 माइनस अंडरीड में 3 दूसरे Eli 안 View में 4 प्लस अंडरोड में 3 यानि कि यह फार्मूला बन सकता है A-B और A-B अब दोस्तों आपको पता होगा कि A-B और A-B A-Square-B-Square का फार्मूला होता है इसी परकार से हम लोग को यहां दिखाई दे रहा है कि यहां पे A-B और A-B है तो इसको हम लो लिख सकते हैं A-Square यानि कि अंडरोड में 4 के Square माइनस B-Square यानि कि अंडरोड में 3 के Square कुछ इस परकार से हम लोग लेख सकते हैं अब क्या करेंगे दोस्तों कि यह वाला 5 अपने स्थान पर रहेगा और अंडरोड में 4 पलास अंडरोड में 3 बटा क्या होगा जब अंडरोड 4 का Square करेंगे तो कुल मिला कि हम लोग के पास हो जाएगा सिर्फ 4 क्योंकि Square का म साहर निकलता है यानि कि सिर्फ 4 हो जाएगा माइनस इसका हो जाएगा 3 कि अब क्या होगा अब इसको आप सेम टू सेम इसी परकार से लिख सकते हैं यानि कि यह वला हो जागा 5 अपने जगाव परे और अंडरूड में 4 प्लस अंडरूड में 3 बटे 4 में से 3 घटेगा तो हो जागा 1 यानि कि बटा में 1 रहे ना रहे कोई फरक पड़ता नहीं है कुल मिला के एंसर हो जाएगा पांच कोश्टेक में अंडरोड में फोर पलास अंडरोड में थ्री दोस्तों ये हो गया आम लोग का एंसर उमिद करता हूँ कि आपको ये सवाल बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गई है यदि आई हो तो इस वीडियो को प्लीज लाइक करके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करेज़ेगा और बेल आइकन प्रेस करेज़ेगा ताकि आपको ऐसे वीडियो आगे भी मिलती रहे सो फ्रेंड्स मिलते है किसी और वीडियो में तब तक किलमस्कार जाए हैंदे